हेलो स्टूडेंट, लास्ट टर्न पे हम डिस्कस कर रहे थे साइंस चैप्टर नंबर फर्स्ट का हाफ पार्ट हम कवर कर चुके थे। इस वीडियो में हम हाफ पार्ट कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं टॉपिक फर्स्ट क्या है, selection of seeds and sowing, यानी कि बीज और बुवाई का चयन। बीज और बुवाई का चयन कैसे करें ताकि हमारी उपज, हमारी क्रॉप जो है वो हमें ज़्यादा अमाउंट में और अच्छे से मिल सके। तो क्या है, after the field is prepare seeds are selected. खेत तैयार होने के बाद बीज चुने जाते हैं। While selecting seeds, following suggestion should be kept in mind. बीज का चयन करते समय हमें इन सारे सुझावों का, इन सारे सजेशंस को अपने माइंड में, ध्यान में रखना चाहिए। कौन सा? First is select only good quality, disease resistance and highly yield seeds, यानी कि केवल अच्छी गुणवत्ता, रोग प्रतिरोधी और अधिक उपज वाले बीजों का चयन करना चाहिए, ठीक है। Second is treat the seeds with a fungicide before sowing, यानी कि बीज को बुवाई से पहले फफूंदनाशक से उप-, उपचारित करना चाहिए, यानी बीज को अच्छे से जो है फ्यूंगिसाइड से ट्रीट करना चाहिए ताकि कोई फंगस वगैरह ना लग सके। Seeds are then sown in the field by any of two method described below. ठीक, इसका मतलब कि नीचे दिए हुए दो मेथड से सीड्स को हम बुवाई कर सकते हैं। कैसे? First is by scattering them in the field by hand, यानी कि हाथ से उन्हें खेत में बिखेर कर, हाथ, हाथ में लेके खेत में बिखेर कर कैसे कर सकते हैं। This method is called broadcasting. ये मेथड ब्रॉडकास्टिंग मेथड कहलाती है। ब्रॉडकास्टिंग में also be done by using mechanical broadcaster. ये ब्रॉडकास्टिंग मेथड जो होता है वो भी मैकेनिकल ब्रॉडकास्टर के द्वारा यूज़ किया जाता है। सेकेंड मेथड क्या है? By using seed drills. Seed drills के उपयोग से भी हम, अ, बीजों की जो है बुवाई कर सकते हैं। Sowing by using a seed drill saves to time and labour. इसका मतलब ये है कि सीड ड्रिल से बुवाई करने पर, अ, जो है कि टाइम और लेबर दोनों की क्या होती है, बचत होती है। Seeds are placed in the seed bowl. क्या किया जाता है कि बीज को बीज के कटोरे में रखा जाता है। As the plough moves it makes furrow in the soil and the seeds are sown. इसका मतलब क्या हुआ कि बीज को पहले कटोरे में रखा जाता है, उसके बाद जैसे जैसे हल चलता है या मिट्टी में फर बन, बनाता जाता है और बीज बोता जाता है। ठीक, यानी कि क्या करता है, समझ में आया आपको कि पहले बीज को कटोरे में रख लिया जाता है और जैसे जैसे प्लॉग हल जो है वो जोता जाएगा वैसे वैसे पीछे पीछे यह मिट्टी में फ-, फर बनता जाएगा और फिर बीज को बोता जाएगा।
सेकेंड है ट्रांसप्लांटेशन। ट्रांसप्लांटेशन क्या होता है? For certain crops such as rice, paddy, tomato, onion, chilli etcetera seeds are not directly sown in the main field. क्या होता है कि कुछ क्रॉप्स, कुछ फसल, राइस हो गया, टोमेटो हो गया, अनियन हो गया, चिली हो गया, ये सारे सीड्स को हम डायरेक्ट जो है मेन फील्ड में नहीं ग्रो करा सकते, नहीं बो सकते। In such cases the seeds are first sown in the small seed bed called nursery. इन सारे केस में क्या करते हैं कि पहले सीड को एक जो है छोटे नर्सरी टाइप में पहले बोते हैं, ठीक है। When the seedlings, new plants having four five leaves, then the healthy seedlings are transferred और transplanted into the main field. जैसे क्या होता है, उसके बाद क्या करते हैं कि जब फोर फाइव लीव्स आ जाती हैं, अच्छे से सीडलिंग्स तैयार हो जाती है नर्सरी में, तो उसके बाद नर्सरी से उठा के अपने जो है सीडलिंग्स को, सीड्स को मेन फील्ड में क्या करते हैं, ट्रांसफ़र कर देते हैं, ट्रांसप्लांट कर देते हैं। एडवांटेजेस ऑफ ट्रांसप्लांटेशन, ट्रांसप्लांटेशन के एडवांटेजेस कौन-कौन से हैं? Transplantation method has the following advantages. Following advantages हैं ट्रांसप्लांटेशन के कौन से? First is transplantation enable selective cultivation of healthy seedling, this result in better crop production. इसका मतलब ये है कि ट्रांसप्लांटेशन जो होता है वो सीड्स को क्या करता है, एक चयनात्मक यानी सेलेक्टिव कल्टीवेशन में सक्षम बनाता है, अच्छा बनाता है, हेल्दी बनाता है। यानी सेलेक्टिव कल्टीवेशन में ट्रांसप्लांटेशन के थ्रू सेलेक्टिव कल्टीवेशन में जो सीडलिंग्स हैं उनको अच्छा बनाता है, स्वस्थ बनाता है। This result in better crop production. और इसमें क्या होता है, क्रॉप जो होता है अच्छे से प्रोडक्ट होती है, अच्छा प्रोडक्शन हमें मिलता है। सेकेंड क्या है, transplantation permits better root penetration into the soil. यानी ट्रांसप्लांटेशन में क्या होता है कि जो जड़ें होती हैं, जो रूट्स होते हैं, वो मिट्टी में अच्छे से प्रवेश कर जाती हैं, ट्रांसमिट हो जाती हैं। थर्ड है transplantation allow better shoot development. Transplantation क्या करता है, अच्छे शूट को मतलब विकास की अनुमति देता है ताकि अच्छा उसका डेवलपमेंट हो, शूट का अच्छा डेवलपमेंट हो। ट्रांसप्लांटेशन इसको भी क्या करता है, अलाउ करता है। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे इरिगेशन।
Irrigation क्या होता है? Seeds need water in the form of moisture to germinate. Seeds को वाटर की ज़रूरत होती है मॉइस्चर के रूप में जर्मिनेट करने के लिए, ग्रो करने के लिए सीड्स को वाटर की ज़रूरत पड़ती है। Plants need water to draw nutrients from the soil for their growth and for making food by photosynthesis. Plants को वाटर की, न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है मिट्टी से उनके ग्रोथ के लिए और अपना भोजन बनाने के लिए। To maintain the moisture of the soil for healthy crops growth, the field should be watered at proper interval. और मॉइस्चर, मिट्टी में मॉइस्चर को मेंटेन करने के लिए, अच्छी क्रॉप्स के लिए, क्रॉप की ग्रोथ के लिए फील्ड को अच्छे एक प्रॉपर वाटर की ज़रूरत पड़ती है एक सही टाइम के बाद, अच्छे इंटरवल के बाद। ठीक। The water of crops at different intervals is called irrigation. यानी एक समय के बाद वाटर को क्रॉप्स को जब हम देते हैं तो वो सिंचाई कहलाता है। यानी कि समय, कुछ समय समय पर पानी जो है प्लांट्स को दे, देना ही क्या कहलाता है, इरिगेशन यानी सिंचाई कहलाता है। The time and frequency of irrigation vary from the crop to crop. यानी किस किस क्रॉप को कितना पानी और कितना समय देना चाहिए ये फसल फसल पर डिपेंड करती है कि कौन सी फसल कैसी है। Soil soil to season to season, यानी crop crop, soil to soil and season to season पे ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं कि कौन सी क्रॉप को कितना वाटर देना है। फॉर एग्जांपल क्या है, the frequency of irrigation in summer is higher due to the increase rate of evaporation of water from the soil as well as from the leaf. यानी कि गर्मियों के दिन में इरिगेशन, सिंचाई की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है due to increase rate of evaporation, क्योंकि ज़्यादा गर्मी है तो पानी का इवापोरेशन ज़्यादा होगा और लीव्स से और सॉइल से दोनों से इवापोरेशन ज़्यादा होता है, इसलिए गर्मियों में ज़्यादा सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। सेकेंड क्या है, sandy soil needs more water than clayey soil. यानी कि बलुई मिट्टी जो होती है वहाँ पे पानी की ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है। ठीक। Third is different crops need different amount of water at different stages of growth. यानी कि डिफरेंट क्रॉप्स जो होते हैं उनको अलग-अलग अमाउंट ऑफ अमाउंट वाटर की ज़रूरत पड़ती है डिफरेंट डिफरेंट स्टेज पे ग्रोथ पे। ठीक है, यानी कि पर्टिकुलर ग्रोथ पे एक पर्टिकुलर उनको अमाउंट ऑफ वाटर की ज़रूरत पड़ती है डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स को। जैसी क्रॉप्स होगी उनके प्रॉपर ग्रोथ के लिए उनको वाटर की ज़रूरत पड़ती है, अलग-अलग क्रॉप्स के लिए अलग-अलग है। More water is needed before tilling.
फूल आने पर और फल आने पर जो है ज़्यादा वाटर की आवश्यकता पड़ती है at the flowering and at the grain development of stage. यानी कि क्या होती है कि फ्लावरिंग के टाइम, फूल और फ्लावरिंग के टाइम वाटर की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। और ग्रेन डेवलपमेंट के टाइम भी जो है वाटर की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। Wheat, gram, cotton crops need irrigation at regular intervals but not the standing water. इसका मतलब ये है कि गेहूँ, ग्राम एंड कॉटन क्रॉप्स, इन सारी चीज़ों को एक सही इंटरवल के बाद, रेगुलर इंटरवल के बाद पानी की सिंचाई की आवश्यकता होती है, but not the standing water, लेकिन खड़े पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती। Paddy rice is transplanted in standing water and needs continuous irrigation. यानी कि क्या होता है कि पैडी हो गया, पैरी, पैडी ट्रांसप्लांटेड जो होता है, प्लांट होता है, उनको स्टैंडिंग वाटर की आवश्यकता पड़ती है, खड़े पानी की आवश्यकता पड़ती है, और लेकिन इनको जो है निरंतर लगातार पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इनको एक बार पानी सिंचाई कर दिया गया तो ज़रूरी नहीं कि इनको लगातार, इनकी लगातार सिंचाई की जाए। सोर्सेज ऑफ इरिगेशन क्या क्या हैं? For irrigation water can be obtain from many sources such as, सिंचाई के लिए वाटर कई सोर्सेज से मिलता है, जैसे wells and tube wells, wells के थ्रू एंड ट्यूब वॉल्स के through, ponds, lakes and river, pond से, लेक से, रिवर से, dams and canals, dams and canal से, ये सारे सोर्स हैं इरिगेशन के। आगे हम पढ़ेंगे मेथड्स ऑफ इरिगेशन। इरिगेशन के कौन-कौन से मेथड्स हैं? Irrigation can be done by using the available water in many different ways. यानी कि हम सिंचाई कई तरीकों से कर सकते हैं पानी की मौजूदगी पे। Various methods of irrigation can be classified into following two classes. सिंचाई के लिए जो कई सारे मेथड्स हैं उनको दो भागों में, दो क्लासेस में क्लासिफाइड किया गया है। First, traditional methods of irrigation, modern methods of irrigation. Traditional method and modern method of irrigation. चलिए देखते हैं ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ इरिगेशन क्या होता है। The following methods of using available water of lakes, wells and canals for irrigation are called traditional methods.
यानी कि लैक्स से, वेल से एंड कैनाल से सिंचाई करते हैं तो ये ट्रेडिशनल मेथड कहलाता है। यानी कि तालाबों से, कुएँ से या फिर कहीं पे पानी इकट्ठा है उन सारी जगहों से अगर हम सिंचाई कर रहे हैं तो ये मेथड ट्रेडिशनल मेथड कहलाती है। These are swinging basket method, moat और simple pulley system, water wheel method, chain pump method, ढेकली and राहत लेवर सिस्टम। इसके अंतर्गत कौन कौन से आते हैं? ये सारे जो आते हैं ये सिंचाई के मेथड्स हैं, ट्रेडिशनल मेथड आपके। उसके बाद हम देखते हैं क्या है। In all these methods water is lifted using man power और एनिमल पावर। ठीक है, इन सारे ट्रेडिशनल मेथड में वाटर को मैन पावर या फिर एनिमल पावर के थ्रू लिफ्ट किया जाता है, ले जाया जाता है। In modern version of these method water pumps running on diesel, electricity, biogas और solar, solar energy are used for lifting water. यानी कि मॉडर्न ज़माने में, यानी आज के वर्जन में क्या होता है कि ये मेथड वाटर पंप्स के थ्रू रन किए जाते हैं। वाटर पंप्स होते हैं जो कि डीजल या इलेक्ट्रिसिटी या फिर बायोगैस या फिर सोलर सिस्टम से चलते हैं और वाटर पंप्स के थ्रू इनको लिफ्ट किया जाता है। किसको? वाटर्स को। आगे है modern methods of irrigation. The modern methods of irrigation are based on economical use of water. यानी मॉडर्न मेथड, सिंचाई की मॉडर्न मेथड जो है वो इकोनॉमिकल यूज ऑफ वाटर पे डिपेंड करती है। These methods are very useful particularly in water deficient area. ये मेथड जो है जहाँ पे पानी की कमी होती है उस एरिया पे ज़्यादा यूजफुल है। Some commonly uses methods are describe below. कुछ मेथड हैं जो नीचे दिए हुए हैं। कौन से? स्प्रिंकलर सिस्टम। फर्स्ट क्या है? Sprinkler system. This system of irrigation is more useful for uneven dry lands. ये सिस्टम जो होता है, ये सिंचाई की सिस्टम व्यवस्था जो होती है वो ज़्यादा यूजफुल होती है ड्राई लैंड्स के लिए या फिर अनइवन, जहाँ की ज़मीन समतल नहीं है या फिर ड्राई है, वहाँ के लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, यूजफुल है। In this system a network of pipes having rotating nozzles on their tops और linked to a main pipe. इसमें क्या होता है कि इस सिस्टम में टॉप पे एक रोटेटिंग नोजल्स लगा दिए जाते हैं मेन पाइप में। मेन पाइप जो होता है, मेन पाइप के टॉप पे एक नोजल्स लगा दिए जाते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, when water is pumped into the main pipe it comes out the rotating nozzle with pressure in all the directions. उसके बाद क्या होता है कि नोजल्स लगा दिए जाते हैं तो जब वाटर पंप में पानी, वाटर पंप जब ऑन होता है तो पाइप में जब पानी आता है तो नोजल्स जो होते हैं वो रोटेट करने लगते हैं सभी डायरेक्शन में, सभी डायरेक्शन में रोटेट करने लगते हैं प्रेशर के साथ, ठीक है। उसके बाद ड्रिप सिस्टम क्या होता है? In this system water is released drop by drop just near the roots of plant. इसमें क्या होता है कि वाटर रिलीज होता है drop by drop, drop drop करके वाटर रिलीज होता है रूट्स के, प्लांट्स के रूट में। This is the most economical method of irrigation. ये जो होता है एक मोस्ट इकोनॉमिकल मेथड है सिंचाई का, इरिगेशन का। It is highly suitable for water deficient region. ये वहाँ पे सुटेबल करता है जहाँ पे वाटर की कमी है। This method is used for fruit and flower plant. ये मेथड क्यों यूज होती है? ज़्यादातर फ्रूट्स एंड फ्लावर प्लांट्स के लिए यूज की जाती हैं। ठीक है स्टूडेंट, आज हम इतना ही कवर कर रहे हैं। नेक्स्ट टर्न पे हम आपको बचे हुए चैप्टर कवर करेंगे। Thank you.